हेलो दोस्तों, तो फिर से आज मैं एक नया वीडियो में आपका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि HP smart tank 670 हो या 675 हो, उसका ड्राइवर आप डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल सा तरीका है। तो उसके लिए आपको कंप्यूटर में नेट कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी और प्रिंटर को ऑन करके उसमें लाइट दे के और उसका डाटा केबल जो होता है प्रिंटर का, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी है उसमें आपको लगा देना है। उसके बाद रेडी मोड में उसके बाद उसको इंस्टॉल करना होता है। तो गाइस, मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें। तो गाइस चलिए इसको प्रोसेस को मैं करके लाइव दिखाता हूँ। उसके लिए अपने कंप्यूटर पे my computer हो या this PC हो, उस पर राइट क्लिक करके अपने प्रॉपर्टी में जाना है और सबसे पहले अपना विंडोज़ चेक कर लेना है कि कौन सा विंडोज़ है और कितने बिट का है। जितने बिट का हो और जो विंडो हो उस सेम डाउनलोड करना है। अगर सपोज़ मेरा विंडोज़ 11 है और 64 बिट है तो मुझे विंडोज़ 11 बस 64 बिट का ही आता है, तो 64 बिट का ही करना है। अगर आपका विंडोज़ 10 है, सपोज़ 64 बिट है तो विंडोज़ 10 का करना है। तो गूगल क्रोम में आपको लिखना है HP smart tank 675 driver download लिख देना है। आपका जो मॉडल होगा वही लिखना है आपको। उसके बाद इंटर कर देना है और ये जहाँ HP का लोगो हो उसी लिंक पे क्लिक करना है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहीं से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ये प्रिंटर का लोगो आ गया है और यहाँ पे देख सकते हैं चूज़ एज डिफरेंस OS, तो यहाँ से भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका नीचे जाना है, विंडो सेलेक्ट कर देना है और सबसे मेन ये है, यहाँ पे ध्यान से देखें, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा विंडोज़ 11 है, 64 बिट का है। जैसा कि मैं फिर से आपको एक बार रिपीट करके दिखा दूँ, देख सकते हैं विंडोज़ 11 प्रो है और 64 बिट है सिस्टम टाइप के सामने। ये देख तो मुझे विंडोज़ 11 का ही करना है। अगर आपका विंडोज़ 10 है, 64 है या 8.1 है, जो भी है उसी को सिलेक्ट करना है और जितने बिट का हो वही उसी को सिलेक्ट करना होगा। तो नीचे स्क्रॉल करना है और इंस्टॉलेशन सॉफ्टवेयर पर जाना है और HP smart easy है उसी के सामने वाले डाउनलोड पर क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं HP easy start printer setup, इसी पे यही वाला डाउनलोड करना है आपको। जैसे ही आप यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। कोने में देख सकते हैं ये डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस कुछ कुछ देर मैं आपको वीडियो का स्टॉप कर देता हूँ, नहीं तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में क्या लिख रही है कंपनी, येलो कलर का आप देख रहे हैं मेरे माउस कर्सर को, वहाँ पे देख सकते हैं आप विंडोज़ और 8 और 8.1 सर्वर 2008 पे ये सब सपोर्ट नहीं करेगा। ये 21 नवंबर 2021 को बंद हो गया ये सपोर्ट करना। तो बस आपको 10 हो और विंडोज़ 11 हो तो उसी में आपको ये नए वाले प्रिंटर जो भी आते हैं उसी में सपोर्ट करेंगे HP के। तो गाइस देख सकते हैं ये डाउनलोड हो चुका है। गाइस थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लेता है। तो फाइनली डाउनलोड हो गया ये। अब मैं इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ। शो इन फोल्डर करना है यहाँ से आपको राइट क्लिक करके, और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये आ चुका है मेरे डाउनलोड फाइल में। तो यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है और ये स्टार्ट हो जाएगा।
तो मैं इन सबको मिनिमाइज़ कर देता हूँ कि आपको क्लियर समझ आए। तो गाइस फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और लाइक कर दे और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दे और बेल आइकन को भी दबा ले कि कोई सा भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले लेगा क्योंकि पीसी स्लो हो रहा है। तो गाइस देख सकते हैं ये स्टार्ट हो चुका है फाइनली। इसको इंस्टॉल करना काफ़ी इजी है, बस आपको डाउनलोड करना थोड़ा सा कठिन है। और ध्यान दें, जब ये इंस्टॉल करने लगे उस टाइम पे पीसी में इंटरनेट कनेक्शन आप बंद कर देंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये फिर ऑनलाइन अपडेट ना लेगा तो फिर वैसे ज़्यादा टाइम लगा देगा आपको। गाइस थोड़ा सा टाइम ले रहा है यहाँ पे, पीसी स्लो होने के कारण थोड़ा सा टाइम लगेगा आपका। तो गाइस फटाफट अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दे ये वीडियो। तो ये स्टार्ट हो चुका है, welcome to HP easy start. यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको नो कर देना है। ये प्रिंटर आपका सर्च कर रहा है, अगर आप में लगा होगा तो इतना टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि मेरे पास ये मॉडल तो नहीं है, लेकिन मैं आपको फिर भी करके कोशिश करके दिखा रहा हूँ। इसी सेम प्रोसेस होता है और आपके प्रिंटर में, कंप्यूटर में ये प्रिंटर लगा होगा तो।